नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
भारत में 26/11 मुंबई आतंकी हमले की बरसी से पहले पाकिस्तान की बड़ी साजिश का खुलासा हुआ। इस हमले का मास्टरमाइंड आतंकी मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान में छिपा है, लेकिन वह अपने भाई अब्दुल असगर रऊफ के जरिए भारत में हमास के लिए युवाओं की भर्ती कर रहा है। फिर इन युवाओं को पाकिस्तान भेजकर पीओके में लड़ने की ट्रेनिंग दी जा रही है। बाद में उन्हें हमास की तरफ से इजरायल के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए फिलिस्तीन भेजा जा रहा है। खुफिया एजेंसियों से मिली जानकारी के बाद गृह मंत्रालय ने सभी सुरक्षा एजेंसियों को अलर्ट कर दिया है। दरअसल खुफिया एजेंसी को जानकारी मिली थी कि जैश ए मोहम्मद प्रमुख मसूद अजहर 26/11 हमले की बरसी से पहले एक बड़ी साजिश को अंजाम देने में लगा हुआ है। एजेंसियों ने निगरानी बढ़ाई तो पता चला कि रऊफ लगातार सैटेलाइट फोन के जरिए पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, कश्मीर और मध्य प्रदेश और बांग्लादेश के कुछ लोगों से बात कर रहा था। जिन युवाओं से बात की जा रही थी उन्हें पहले भी सोशल मीडिया और कई अन्य माध्यमों से कट्टरपंथी बनाया गया था। खुफिया एजेंसियों ने शक जताया कि हमास का प्लान डिकोड होने के बाद मसूद अजहर के प्रभावित लड़ाके 26/11 की बरसी पर भारत में आतंकी हमला कर सकते हैं। खुफिया एजेंसियों की जांच में कुछ इस्लामिक हलफनामे मिले हैं। इन्हें बैत कहा जाता है। इसका इस्तेमाल अंतर्राष्ट्रीय आतंकी संगठन आईएसआईएस ने किया है। पहली बार जैश ए मोहम्मद भी इसका इस्तेमाल कर रहा है। रऊफ युवा लड़ाकों से इस समझौते पर हस्ताक्षर करवा रहे हैं और उनसे हमास के समर्थन में लड़ने का वादा कर रहे हैं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।